इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Huminsulin N100IU cartridge is used to improve blood sugar control in adults and children with type 1 and type 2 diabetes mellitus. यह इंसुलिन का एक इंटरमीडिएट एक्टिंग प्रकार है जो ब्लड शुगर लेवल्स को कम करने और डायबिटीज की गंभीर कॉम्प्लिकेशंस के बढ़ने की संभावनाओं को कम करता है। Huminsulin N100IU cartridge is often prescribed along with short-acting insulin or other oral diabetes medicines. आपका डॉक्टर या नर्स आपको त्वचा के नीचे इसे इंजेक्ट करने का सही तरीका सिखाएगा। जब तक डॉक्टर नहीं कहता तब तक इसका सेवन बंद न करें। यह ट्रीटमेंट प्रोग्राम का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई एक स्वस्थ डाइट, नियमित व्यायाम और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। अपने ब्लड शुगर के लेवल को नियमित रूप से चेक करें, परिणामों को ट्रैक करें और डॉक्टर के साथ उन्हें शेयर करें। आपके लिए दवा की सही खुराक का निर्धारण करने के लिए यह बहुत महत्वपूर्ण है। इस दवा का सबसे सामान्य side effect low blood glucose level यानी कि हाइपोग्लाइसीमिया है। इसकी रोकथाम के लिए हमेशा दवा की केवल सही खुराक को इंजेक्ट करना, नियमित रूप से भोजन करना और नियमित रूप से अपने ब्लड शुगर लेवल की निगरानी करना ज़रूरी है। अत्यधिक शराब पीने से आपके ब्लड शुगर लेवल में गिरावट भी हो सकती है। अन्य Side effects में इंजेक्शन लगने के स्थान पर लालपन होने या सूजन जैसी प्रतिक्रियाएं शामिल हैं। त्वचा की एक ही साइड को बार बार पंक्चर करने से लिपोडिस्ट्रोफी यानी कि इंजेक्शन वाली जगह पर त्वचा का मोटा होना या गांठ पड़ना हो सकता है। इंसुलिन लेते समय कुछ लोगों का वजन बढ़ सकता है या एडेमा यानी कि फ्लूइड रिटेंशन के कारण पूरे शरीर में सूजन हो सकता है। जब आपका ब्लड ग्लूकोज का स्तर कम यानी कि हाइपोग्लाइसीमिया हो तो इस दवा का इस्तेमाल न करें। अगर आपको कभी किडनी, लिवर या हार्ट की समस्या रही है तो इलाज शुरू होने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए क्योंकि खुराक बदलने की ज़रूरत पड़ सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।